नमस्कार दोस्तों, आज आपको बताऊंगा aliexpress dot com website के बारे में। इस वेबसाइट के द्वारा हम किसी भी प्रकार की ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं। ये विदेशी वेबसाइट है जिसमें क्या समस्याएं हैं, कौन से फ़ायदे हैं, कौन से नुकसान हैं, वो सारा का सारा आज मैं आपको बताऊंगा। और आज का वीडियो ये मानिए मेरे चैनल पे सबसे इम्पोर्टेंट है। और जो आपके साथ या आपके परिवार के साथ या किसी भी व्यक्ति के साथ, जैसे न्यूज़ में भी आपने देखा होगा कि इतने रुपए निकाल लिए या इतना पैसा निकल गया, पता नहीं चला किसने निकाले, तो उसका रीज़न भी इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। एक रीज़न तो मेरे को आपको मिल गया है आज, जो रीज़न हो भी सकता है आपके साथ भी हुआ होगा। तो वीडियो पूरा ध्यान से सुनना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है यदि पसंद आए तो। aliexpress वेबसाइट है, इसके द्वारा द्वारा हम कोई भी शॉपिंग कर सकते हैं। और जैसे फ्लिपकार्ट है या स्नैपडील है या अन्य जो भी अमेजन वगैरह जो है वेबसाइट है, उससे कम रेट के ऊपर मिलेगा। और भी इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, क्योंकि ये कुछ लोग अपनी जो वेबसाइटों के ऊपर डालते हैं तो उनका एक तरीका ये भी है कि वो aliexpress के द्वारा अपना मटेरियल मंगवाते हैं सस्ते में और अपने को वही मटेरियल दोबारा सौ पचास रुपये प्रॉफिट रख के अपने को दे देते हैं। तो इससे अच्छा है आप डायरेक्ट आप यहाँ से ले। तो इस, ये मेरे द्वारा ऑर्डर दिया गया था। तो ये ऑर्डर, एक बात आप ध्यान रखें, जब भी ऑर्डर दो तो पेमेंट काटने से पहले ऑर्डर नंबर ज़रूर नोट कर लेवें, क्योंकि हो सकता है पेमेंट फेल हो जाए या अन्य कोई रीज़न हो जाए, तो उस कंडीशन में वो आपको ऑर्डर नंबर काम आएगा। तो ये ऑर्डर दिया गया था। ऑर्डर क्या हुआ, मैंने आ, जब दिया या जब मैंने ये सिलेक्ट किया उसमें और पेमेंट काटने के टाइम में कम से कम पाँच सात घंटे का टाइम हो गया। मैंने ऑर्डर सेव करके रख दिया और जैसे ही पेमेंट काटा तो पेमेंट तो कट गया, लेकिन ऑर्डर जो है वो सक्सेस नहीं हुआ और मेरा पेमेंट जो है वो पेंडिंग है। तो वो पेंडिंग जब हो जाए या ऑर्डर अनसक्सेस हो जाए तो उस कंडीशन में भी आप क्या करें, तो ये भी मैं आपको सारा का सारा बताऊंगा इस वीडियो में। इसमें नया जो कस्टमर होता है या जो पहली बार शॉपिंग कर रहा होता है उसको तीन डॉलर फ्री के अंदर कूपन दिया जाता है। यानी पहला ऑर्डर मान के चलो आप जैसे चार डॉलर का दे रहे हो तो उसके अंदर आप तीन डॉलर माइनस कर दो, एक डॉलर के अंदर वो ऑर्डर आएगा। मान लो कम से कम अट्ठाईस यानी तीन सौ रुपये का जो आइटम है वो आपको सौ रुपये में मिल जाएगा पहला ऑर्डर। तो ये इसका एक प्रॉफिट है।
मेरे द्वारा जो पेमेंट कटा था उसके रिकॉर्डिंग जो कस्टमर केयर होते हैं उसमें ना कोई ईमेल आईडी उनकी और ना ही कोई कॉलिंग नंबर है, तो उस कंडीशन में उनके साथ क्या होता है, चार्ट के द्वारा ही बात की जाती है। तो मैंने जब बात किया कि पेमेंट कब तक आएगा, तो वो बोले तीन से बीस दिन का टाइम लगता है, उसके अंदर वो पेमेंट आ जाएगा और व्हाट्सएप वगैरह के ऊपर वो कांटेक्ट नहीं करेंगे, या स्क्रीनशॉट आपके सामने है। शिकायत दर्ज करने के लिए उन्होंने ये लिंक दिया था। ये लिंक किस प्रकार से काम करता है ये भी मैं आपको आज बताऊंगा और ये लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उसके ऊपर अपनी जो दिक्कत है वो डाल सकते हो। वो लिंक जैसे ओपन करोगे तो सबसे पहले ऑप्शन आएगा हैव यू ये, और ये जो पहला ऑप्शन आएगा कि आप अपने ऑर्डर के अकाउंट के अंदर है या नहीं है, तो आपको येस करना है यहाँ पे। यदि आपको ऑर्डर नंबर नहीं है तो नो करना है, नहीं तो येस कर देना, ठीक है। ये स्क्रीनशॉट बनाया है यदि जिसके पास ऑर्डर नंबर नहीं है तो उस कंडीशन में तो यहाँ पे नो करना है और नीचे क्रेडिट कार्ड पे टिक मारना है। और यहाँ पे जो पहला जो लाइन है उसमें एटीएम के जो भी पहले छः अक्षर हैं वो डालने हैं और लास्ट में चार अक्षर डालने हैं और कितना अमाउंट आपका कटा और कौन सी डेट को कटा। उसके बाद में नीचे वाली लाइन है इसको पकड़ करके और सीधा ऐसे खींच देना है तो वो सबमिट हो जाएगा। यदि आपके पास ऑर्डर नंबर है तो उस लिंक पे जाना है और इस इन दोनों में यस यस करना है शुरू में, और आगे फिर ऑर्डर नंबर पूछेगा, ऑर्डर नंबर डाल दीजिए। जैसे सबमिट करोगे तो ये मैसेज आएगा कॉन्ग्रेचुलेसन, ठीक है। अब इस साइट के ऊपर सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि अपना जो एटीएम है उसके अंदर otp अपडेट ज़रूर करवा लें या पासवर्ड कंडीशन ज़रूर अप्लाई करवा दें, क्योंकि इस वेबसाइट के ऊपर जैसे ही आप पेमेंट जो ATM debit card के ऊपर जो सोलह अक्षर होते हैं वो डालते ही और बैक साइड के जो थ्री डिजिट होते हैं डालते ही पेमेंट कट जाएगा। ना तो आपके पास otp आएगा ना ही पासवर्ड पूछेगा, सीधा पेमेंट कट जाएगा। तो इस कंडीशन में आप अपने एटीएम को ज़रूर इस कंडीशन में अप्लाई करवाएं और बैंक में अभी जाएं और उनको बोलें कि बिना otp और बिना पासवर्ड मेरे एटीएम से पेमेंट नहीं कटना चाहिए, अन्यथा समस्त जिम्मेवारी बैंक की होगी। आप एक एप्लीकेशन लिख लें कि इस प्रकार की कंडीशन जो है वो मेरे एटीएम में चालू करो और उस एप्लीकेशन के ऊपर रिसीव्ड ले लें। यदि भविष्य में कभी भी आपका पेमेंट कटता है तो उस एप्लीकेशन को अपने संभाल के रखें और बैंक के ऊपर आप शिकायत कर सकते हो या बैंक के ऊपर आप दावा कर सकते हो। क्योंकि मेरा जो पेमेंट है जब कटा मैंने तो मैंने सोचा कि ना तो otp लिया और ना ही पासवर्ड पूछा और पेमेंट कट गया बैंक से खटाक से। जब ट्रांजैक्शन हिस्ट्री संभाली तो उसमें भी कटा हुआ था। तो भी ये तो मेरे को बहुत बेकार सर्विस लगी एटीएम की।
तो मैंने फिर बाद में अभी मेल किया है बैंक को और उनको अप्लीकेशन भी देनी है कि otp और पासवर्ड के बिना पेमेंट नहीं कटे। ऐसी और भी वेबसाइट हैं। तो एक रीज़न ये है कि जब भी फ्रॉड हो रहा है, जैसे अखबारों के अंदर न्यूज़ आती है और आती है, तो उसमें फ्रॉड का एक रीज़न तो ये आपको मिल गया है कि लोग जो होते हैं एटीएम के आपकी लाइनों के पीछे लगे होते हैं, उनकी एक ही नज़र होती है कि आपके एटीएम को देखना, आप अपने एटीएम को आगे पीछे देखते हो, इतने में वो उस चीज़ को कैप्चर कर लेते हैं। सोलह अक्षर कैप्चर करने और बैक साइड के नंबर कैप्चर करने, इतने के अंदर आप वो ऑनलाइन शॉपिंग कर लेंगे, आपका जो पेमेंट है वो खलास हो जाएगा और बड़ी बड़ी शॉपिंग करेंगे। तो इस कंडीशन में, और उसके बाद में आप जब एटीएम पे अपनी पर्ची देखते हो कि हाँ बैलेंस कितना है, तो वो बैलेंस भी देख लेते हैं अपने एटीएम के पीछे पीछे खड़े होके। तो इस प्रकार से आप सावधान रहें और अपने एटीएम को आप बचा के रखें, किसी को भी नहीं दिखाएं। अन्यथा आप ये काम ज़रूर करें, अपने बैंक में जाएं और otp और पासवर्ड की कंडीशन उससे एटीएम पे लागू करवाएं। इंडियन वेबसाइट है उन पे तो लागू है ये, जो विदेशी वेबसाइट है ना उनके ऊपर लागू नहीं है। और विदेशी वेबसाइटों के ऊपर ही शॉपिंग होती है और उसकी जानकारी लेना बहुत ही मुश्किल हो जाता है कि पेमेंट किसने काटा, किसने शॉपिंग की। तो इसलिए आप हमेशा बचा के रखें। इस वेबसाइट में सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि डिलीवरी बहुत देरी से होगी, कम से कम एक महीने का टाइम लेंगे। और इसका लाभ ये है कि दूसरी वेबसाइट से सस्ते आइटम मिलते हैं। तो सूचना अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ये जो लिंक जो है मेन मेन वो मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप शॉपिंग कर सकते हो। Thank you.